और मेरे से बोला आंखें बंद कर, तो मैंने आंखें बंद करी। उसने मेरे को कुएं में धक्का दे दिया। अब मैं जैसी गई जैसी कुएं में चली गई, फिर पानी में तड़फड़ाने लग गई। एकदम पानी, वो पाइप केबल मेरे हाथ में आई तो मैंने केबल पकड़ ली। मैं पानी में, फिर मैं वहाँ जोर जोर से चिल्ला रही, मेरे को बचाओ, मेरे को बचाओ।
रतलाम के सैलाना में बेटे ने अपनी मां को कुएं में धक्का दे दिया। बेटा मां से बोला कि कुएं के पास जाकर टोटका करने से घर की सभी समस्या दूर हो जाएंगी। जैसे ही दिव्यांग मां कुएं के पास आए, उसने हाथ में नारियल देकर बोला कि आंखें बंद करके बोलो ओम नमः शिवाय। मां ने जैसे ही आंखें बंद की उसने कुएं में धक्का दे दिया। मां का कसूर सिर्फ इतना था कि वह शादी के लिए 5000 रुपए नहीं दे रही थी।
मेरे से बोला आंखें बंद कर, तो मैंने आंखें बंद करी।
मां भाग्यशाली थी कि उसकी जान बच गई।
उसने मेरे को कुएं में धक्का दे दिया।
घटना के बाद भी मां अपने बेटे के खिलाफ बोलने को तैयार नहीं है। वह अब भी उसकी सलामती चाहती है। बेटा फरार है। कुएं में लगे मोटर के पाइप को पकड़कर महिला ने अपने आप को डूबने से बचाया। इसके बाद पड़ोसियों ने उसे कुएं से बाहर निकाला। घटना सैलाना के महालक्ष्मी गली की 30 सितंबर की है। जब मां ने इसकी शिकायत नहीं की तो ग्रामीणों ने पुलिस को बताया। इस मामले में शनिवार को सैलाना थाना पुलिस ने जांच और मां कलाबाई (60) के बयान पर आरोपी बेटे पुष्कर ग्वाला पर एफआईआर दर्ज की है। मां कमलाबाई का दर्द। मेरे बेटे पुष्कर ग्वाला (22) की शादी नहीं हो रही थी। उसने 5000 रुपये मांगे थे। मेरे पास रुपए नहीं थे, इसलिए मैंने इनकार कर दिया। उसने कहा कि मां मेरे पास एक टोटका है जिससे घर की सारी परेशानियां दूर हो सकती है। वह व्यास चौक पर बने कुएं पर ले गया और बोला कि वह अपनी आंखें बंद करके ओम नमः शिवाय बोलते हुए एक नारियल कुएं में फेंक दे। मैंने बेटे की बात मानकर आंखें बंद कर ओम नमः शिवाय का जाप किया। उसी वक्त बेटे ने कुएं में धक्का दे दिया और मौके से फरार हो गया। जैसा कि कलाबाई ने बताया। News added by Mohan Kushwaha.